नया साल की सबको मेरी शुभकामनाएं। 2019 सबके लिए अच्छा हो, फलदायी हो और कामयाबी मिले आप सबको।
भगवान भगवान करे आपको 2019 में 2019 करोड़ रुपया आ जाए।
मतलब इनकम टैक्स वाला हमारे घर पर छापा मार दिया आप चाहते हैं।
नहीं सर, 2019 करोड़ का आप उसमें जीएसटी पे कर दीजिएगा, आपको कोई नहीं छापा मारेगा।
अच्छा चलिए सलाहकार आपको रख लूँगा मैं।
जी, क्योंकि आप एक कलाकार हैं और कलाकार के पास कितने पैसे आते हैं किसी को कोई था नहीं है।
चलिए ये ये इनकम टैक्स वालों को समझ में आना चाहिए, तब मालूम पड़ेगा कि कितने पैसे आते हैं।
ये ऐसा बिजनेस है। आज KAJAL का सेट लगा हुआ है फिल्म सिटी में, न्यायालय में, क्या कुछ बताएंगे कैसा है?
आह, मैं तो आया था न्यायालय में, तो इसमें पेशकार का एक रोल कर रहा हूँ, तो मैं तो आया था तो सुबह ही एक अपना काम कर लिया जो सुबह के सीन करने थे, लेकिन बड़ा भव्य लगा हुआ है साहब। मैं देख कर के आश्चर्यचकित हो गया, इतना बड़ा सेट और ऊपर से काफ़ी कुछ जो आपस में वकीलों की बहस चल रही है और डायरेक्टर बृजभूषण का अपना जो काम है, सारे कलाकारों का एक बड़ा बढ़िया सामंजस्य बना हुआ है। उम्मीद है कि बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा।
सर कितने सिनेमा आप अभी तक कर चुके हैं?
सर मुझे काउंट नहीं है, मगर मुझे 43-44 साल हो गया सिनेमा में काम करते हुए। पहली भोजपुरी कलर फिल्म से लेके अभी तक हूँ, हो गया होगा 100 के ऊपर ऊपर कुछ पता नहीं, <laughs> मैं कभी गिना नहीं।
अच्छा, आ- अपने लाइफ में सबसे बड़ा सेलिब्रिटी आप किसे मानते हैं जिसके साथ आप काम किए हों?
अमिताभ बच्चन of course the best. मैं उनके साथ काम किया गंगा फिल्म में, and is the best celebrity जिनके साथ बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। हाँ क्या बात है। मतलब अगर अमिताभ बच्चन के आप साथ शूटिंग नहीं भी कर रहे हैं, कैमरे के पीछे खड़े होकर बहुत कुछ सीख सकते हैं। इतना महान कलाकार आदमी है वो। गॉड ब्लेस।
बच्चन साहब को शूटिंग करते समय कुछ ऐसी बात है जो याद हो आपको, कुछ बताना चाहेंगे?
अरे मत पूछिए, इतने मजाहिया आदमी है। ऐसा मैं एक सीरियस सीन कर रहा था बेटी की विदाई का, और लगे वो हंसाने हमें। अब हमको समझ में नहीं आया था कि मैं क्या करूं। खैर किसी तरह से रोते गाते वो सीन हो गया। उसके बाद उन्होंने बड़ी खिंचाई की हमारी। क्या आनंद भी आया, इतने बड़े कलाकार के साथ तो बहुत कुछ या ऐसे कुछ शेयर करना बड़ा ही अच्छा लगता है।
आज फिल्म में कौन कौन से आर्टिस्ट है जरा बताना चाहेंगे शूट चल रहा है?
आज सेट के ऊपर KAJAL जी हैं, वकील हैं। KAJal जी के अंदर एक अच्छी अभिनय क्षमता है और मुझे ऐसा लगता है कि ये लड़की आने वाले दिनों में बहुत बड़ा धमाल करने वाली है। काफ़ी उसके अंदर बड़ा ही क्षमता है अभिनय करने की, और वो अब तक लोगों को समझ में नहीं आई है। जब फिल्में आएंगी तो उसके बाद लोगों को समझ में आएगा कितनी बड़ी कलाकार है वो। बहुत अच्छा।
Bhojpuri की दशा दिशा कैसी रही 2018 में?
सब Bhojpuri की के सिनेमा में ऐसा कि हमारे यहाँ की फिल्में बनती हैं, सत्रह अठारह फिल्में रिलीज़ होती हैं, जिसमें से दो या तीन फिल्में चलती हैं और फिर वही दौर शुरू हो जाता है। मेरा ये कहना है कि इतने नंबर्स पे ना जाएं, अच्छी फिल्मों का निर्माण कर रहे हैं जिसको लोग देखने आए, पसंद करें, संगीत अच्छा हो, कलाकार का चयन भी सही होना चाहिए। अब ये नहीं कि एक सेटअप बना लें और उसको लेके बेचने चले जाएं, तो क्या सिनेमा बनेगा।
सर आप कहाँ के रहने वाले थे और सिनेमा लाइन का पहली फिल्म आपकी कौन थी?
आ, मैं पटना का रहने वाला हूँ, लेकिन मुझे लगता है मैं 1974 में यहाँ आया था और पहली फिल्म मैंने 1975 में की थी। उस हिंदी फिल्म का नाम था एक से बढ़कर एक, ब्रिज सदाना की पिक्चर थी।
आ, आप पटना में कहाँ के रहने वाले हैं जरा बताएंगे?
मैं कंकड़बाग कॉलोनी का रहने वाला हूँ, वहाँ से ग्रेजुएट हुआ मैं, साइंस ग्रेजुएट, मेरा ख्याल है 1973 थ्री में मैं ग्रेजुएट हुआ।
रि, रियल नाम क्या है आपका?
दिलीप कुमार सिन्हा, कुमार हट गया, सिन्हा रह गया।
अच्छा, DilipSinha जी, आ, अभी बम्बई में जब आप आए तो आपको आते समय क्या सिनेमा मिल गई थी कि बहुत स्ट्रगल करना पड़ा?
जी नहीं सर, स्ट्रगल तो आज तक होने को आया। मुझे पता है कि स्ट्रगल क्या होता है। बहुत बहुत संघर्ष करना पड़ा, बहुत संघर्ष करना पड़ा। छोटे छोटे रोल मिलते थे, उससे कुछ नहीं होता था। आपको पता नहीं होगा, उन छोटे से रोल को छोड़ करके जब हम लोग का दाल रोटी नहीं चल रहा था तो मुझे डबिंग करनी पड़ी, फिल्मों की डबिंग करनी पड़ी, जिससे मैंने कुछ अपने धन अर्जित किए। मेरा संघर्ष कायम रहा सिनेमा में भी, उसके बाद जाके काम मिला और आज तक मुझे करना पड़ता है वो।
तो फोटो लेके अभी जाते थे काम मांगने के लिए?
नहीं, फोटो लेकर के शुरू शुरू में मैं ज़रूर गया था काम मांगने के लिए, बाद बाद में फ़ोटो का जो रिवाज था धीरे धीरे ख़त्म होता चला गया। और ज़्यादा करके कास्टिंग तो लोग देख सुन कर के ही कर लिया करते थे कि अच्छी है यार, इसको बुला लो, ये ठीक है इस रोल में उस रोल में। बड़े रोल तो हमको मिले नहीं, छोटे छोटे रोल मिले। बाद में जाके मुझे अब्बास मुस्तान ने अपनी फिल्म अग्निकाल में एक बड़ा रोल दिया, विलन था मैं उस फिल्म का। फिल्म भी चली, लेकिन शायद मुझे उसका कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। उसके बाद और फिल्में की मैंने जितेंद्र के साथ की।
आपका सपना क्या था, क्या पूरा हुआ या पूरा होने वाला है?
नहीं, मुझे बहुत सारे कुछ काम करने बाकी हैं जो अभी तक पूरा नहीं हुआ है। मैं चाहता हूँ कि मुझे कुछ ऐसा काम मिले कि मैं कुछ कर सकूँ। मैं एक बड़ा ही संवेदनशील किस्म का एक्टर हूँ, मुझे वो ड्रामेटिक रोल्स करने में बड़ा मज़ा आता है। और
भोजपुरी में किस किस सेलिब्रिटी के साथ आप काम कर चुके हैं?
मेरे ख्याल मैंने आठ दस, दस फिल्में तो की होंगी, दस से बारह फिल्में मनोज तिवारी के साथ, Pawan Singh के साथ दस बारह फिल्में, Khesari Lal के साथ चार पांच पिक्चर होगी, और वो क्या नाम है उनका, Nirahua जी के साथ तीन पिक्चरें की मैंने, और और भी बहुत लोगों के साथ क्या होगा उतना <laughs> याद नहीं आ रहा। जब
क्या लगा इन लोगों के साथ काम करके, कैसा व्यवहारिक है?
अच्छा है मनोज जी तो बड़ा ही बढ़िया उनका व्यवहार था। पवन जी का भी काफ़ी प्रोफेशनल व्यवहार है। सबसे अच्छा प्रोफेशनल एक्टर मुझे लगे Khesari Lal Yadav. अपने काम से काम मतलब काम किया, घर बाहर, सेट से सीधा घर, या जहाँ भी उनको जाना हो तो चले जाते।
Khesari Lal के साथ जब कोई फिल्म आते हैं जो हंसी मजाक में आपको बोल बोले हो या आप बोले हो, याद है?
<laughs> Khesari Lal क्या ना इतनी ज़्यादा मुझे इज्जत दे देते हैं कि हमारे साथ कोई मजाक ही नहीं कर पाते हो, और मैं भी चाह के नहीं कर पाता हूँ, बड़ा एक एज डिफरेंस बीच में आ जाता है, तो इज्जत करते हैं तो नेचुरली मुझे भी करना चाहिए, मैं भी करता हूँ। बड़ा अच्छे व्यक्ति हैं और बहुत ही सक्षम कलाकार हैं, आप भगवान उनको काफ़ी सक्सेस दे, मैं यही दुआ करूँगा उनके लिए।
Thank you sir.
Pleasure.
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.